नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
कोरोना के थर्ड वेव का बच्चों पर गंभीर असर होगा, इसके कोई प्रमाण नहीं, डॉक्टर रणदीप। कोरोना के थर्ड वेव या भविष्य में कोरोना का गंभीर संक्रमण बच्चों में देखने को मिलेगा, इसके कोई प्रमाण नहीं है। एम्स के डायरेक्टर डॉक्टर रणदीप गुलेरिया ने उक्त बातें स्वास्थ्य मंत्रालय की प्रेस कॉन्फ्रेंस में कही। डॉक्टर रणदीप गुलेरिया ने कहा कि ऐसा कोई आंकड़ा न तो भारत में और न ही पूरी दुनिया में मौजूद है जिसके आधार पर यह कहा जा सके कि बच्चे में ज़्यादा प्रभावित होंगे। यहाँ तक कि कोरोना की दूसरी लहर में भी जो बच्चे कोरोना वायरस से संक्रमित हुए उनमें माइल्ड लक्षण थे। मुझे नहीं लगता कि भविष्य में भी बच्चों पर कोई गंभीर संक्रमण देखने को मिलेगा। मौसम विभाग के पूर्वानुमान के अनुसार इस बार मानसून में अच्छी बारिश होने की संभावना है। बता दें, झारखंड में 13 जून तक मानसून आने की संभावना जताई जा रही है। इस साल दक्षिण पूर्वी से मानसून बहुत तेजी से आगे बढ़ रहा है। केरल के बाद महाराष्ट्र और गुजरात के कई इलाकों में मानसून पहुँच गया है। 11 जून से 13 जून के बाद मध्य भारत के कई इलाकों में मानसून के पहुँचने का अनुमान है। बता दें, झारखंड में पिछले 24 घंटे में मानसून सामान्य रहा है। कहीं कहीं हल्की बारिश रिकॉर्ड की गई है। रूपा तिर्की मौत मामले में मुख्यमंत्री ने दिए जांच के आदेश। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने रूपा तिर्की मौत मामले में न्यायिक जांच के आदेश दिए हैं। बता दें, मुख्यमंत्री ने मामले में मंगलवार को जांच आयोग के गठन को मंजूरी प्रदान कर दी है। झारखंड उच्च न्यायालय के सेवानिवृत्त मुख्य न्यायाधीश को जांच की जिम्मेवारी दी गई है। पिछले कुछ दिनों से साहेबगंज में तैनात सब इंस्पेक्टर रूपा तिर्की के संदेहास्पद मौत को लेकर जांच की मांग की जा रही थी। इसे देखते हुए मुख्यमंत्री ने एक सदस्यीय जांच आयोग का गठन किया है। मुख्यमंत्री ने आईसीयू वार्ड और ऑक्सीजन युक्त बेड का किया उद्घाटन। राज्य में स्वास्थ्य से संबंधित आधारभूत संरचनाओं को मजबूत, सुदृढ़ और बेहतर बनाने की दिशा में सरकार लगातार आगे बढ़ रही है। बता दें, कोरोना महामारी के दौर में लोगों को बेहतर स्वास्थ्य सुविधा मिले और इलाज के अभाव में किसी की मौत न हो, यह हमारी सर्वोच्च प्राथमिकता है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने मंगलवार को लातेहार जिला में नवनिर्मित आईसीयू वार्ड और पाइपलाइन आधारित ऑक्सीजन युक्त बेड का ऑनलाइन उद्घाटन करने के दौरान ये बातें कही। मुठभेड़ में पीएलएफआई एरिया कमांडर सहित पांच उग्रवादी गिरफ्तार। रांची के एक व्यवसायी के घर पर्चा फेंककर हत्या करने की योजना बना रहे प्रतिबंधित उग्रवादी संगठन पीएलएफआई के एरिया कमांडर सहित पांच उग्रवादियों को पुलिस ने गिरफ्तार किया है। बता दें, गिरफ्तार उग्रवादियों में एरिया कमांडर कुंवर उरांव, रवि मिंज, मुन्ना उरांव उर्फ सत्तू उरांव, नरेश उरांव और अमृत कासपोस्टा शामिल हैं। इनके पास से एक स्कूटी, लूटा हुआ एक बजाज डिस्कवर बाइक बरामद किए गए हैं।
कोरोना की दूसरी लहर पर काफ़ी हद तक पाया काबू, रामेश्वर उरांव। प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष सह राज्य के वित्त तथा खाद्य आपूर्ति मंत्री रामेश्वर उरांव ने कहा कि जीवन और जीविका बचाए रखने की चुनौती के साथ मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के नेतृत्व में कोरोना संक्रमण की दूसरी लहर पर काफ़ी हद तक काबू पा लिया गया है, लेकिन अभी खतरा टला नहीं है। विशेषज्ञों की ओर से कोरोना संक्रमण की तीसरी लहर की भी चेतावनी दी गई है। ऐसे में अभी सतर्क और एहतियात बरतने की जरूरत है। बता दें, रामेश्वर उरांव ने कहा कि 10 जून की सुबह छः बजे अनलॉक एक की मियाद खत्म हो रही है। इस दौरान 22 अप्रैल से लागू स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह के दौरान आवश्यक वस्तुओं को छोड़कर सभी दुकानें बंद रही, लेकिन खनन और निर्माण कार्य जारी रहने के कारण पिछले वर्ष लॉकडाउन की तरह ज़्यादा नुकसान तो नहीं उठाना पड़ा। रघुवर दास ने की जेटेट परीक्षा के शीघ्र आयोजन की मांग। झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री और भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष रघुवर दास ने जेटेट परीक्षा के शीघ्र आयोजन की मांग की है। साथ ही कहा कि राज्य में नब्बे हजार शिक्षकों के पद खाली हैं, इनके भरने की प्रक्रिया भी यथाशीघ्र शुरू की जानी चाहिए। इससे स्कूलों में शिक्षकों की कमी को पूरा किया जा सकेगा। उन्होंने मंगलवार को कहा कि उनके कार्यकाल के दौरान 2016 में जेटेट परीक्षा आयोजन की गई थी। इसमें पचास हज़ार से ज़्यादा अभ्यर्थी पास हुए थे। इसके बाद लगभग तीस हज़ार शिक्षकों की नियुक्ति भी की गई। इस बीच 2021 तक लगभग पाँच लाख छात्र छात्राओं के शिक्षक प्रशिक्षण कोर्स को पूरा कर जेटेट के लिए योग्यता हासिल कर ली है, लेकिन परीक्षा का आयोजन न होने से उनका भविष्य अंधकारमय बना हुआ है। झारखंड में अनलॉक 2.0 की तैयारी में हेमंत सरकार, मिलेगी रियायतें। झारखंड में कोरोना संक्रमण रफ्तार कम हो रही है। अनलॉक वन की सफलता को देखते हुए राज्य की हेमंत सोरेन सरकार पाबंदियों में ढील देने की तैयारी में है। 10 जून की सुबह छह बजे से अनलॉक टू के तहत लोगों को कुछ और राहत मिलने की उम्मीद है। बता दें, कोरोना संक्रमण की घटती रफ्तार को देखते हुए रांची समेत राज्य के नौ जिलों में कपड़ा, जूता, चप्पल, कॉस्मेटिक और ज्वेलरी की दुकानों को खोलने की अनुमति दी जा सकती है। झारखंड में बंद रखे गए मॉल और मल्टी ब्रांड दुकानें खोलने पर लगाई गई पाबंदी हटाने पर मंथन किया जा रहा है। इसके अलावा व्यापारिक गतिविधियां का समय बढ़ाने पर भी सरकार विचार कर रही है। बता दें, सरकारी कार्यालयों का समय भी दिन के दो बजे से बढ़ाया जा सकता है। गांव में अब नियमित हेल्थ सर्वे, दूर की जाएगी बीमारियां। मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि ग्रामीण क्षेत्रों में चल रहा हेल्थ सर्वे अब नियमित रूप से किया जाएगा ताकि ग्रामीण क्षेत्रों की स्वास्थ्य व्यवस्था का हाल सरकार को पता लगते रहे। मुख्यमंत्री ने कहा कि हर तीन या चार महीने पर यह सर्वे कराने के लिए जिला उपायुक्त कमर कस ले। उन्होंने राज्य के सभी उपायुक्तों से कहा है कि वह इस सर्वे से जुड़े पंचायत स्तर तक के तमाम आंकड़ों का डेटाबेस तैयार करे ताकि पता चल सके कि ग्रामीण इलाकों में स्वास्थ्य सुविधाओं की क्या स्थिति है।
झारखंड में 603 नए केस मिले हैं। झारखंड में कुल मौत की संख्या पाँच हज़ार तिहत्तर है। वहीं कुल एक्टिव केस की संख्या पाँच हज़ार निन्यानवे है। भारत में बानवे हज़ार सात सौ उन्नीस नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या बारह लाख छब्बीस हज़ार आठ सौ पचास है। झारखंड में 603 नए केस मिले हैं, जो रांची से उनतीस, पूर्वी सिंहभूम तीन सौ अड़तालीस, हजारीबाग पच्चीस, बोकारो पाँच, धनबाद तीस, रामगढ़ सात, पश्चिमी सिंहभूम बीस, कोडरमा छः, पलामू बारह, देवघर तीन, गुमला तेरह, गिरिडीह दस, खूंटी पंद्रह, लातेहार तेरह, सरायकेला छः, सिमडेगा तेरह, गढ़वा आठ, लोहरदगा सोलह, चतरा नौ, गोड्डा एक, जामताड़ा पाँच। झारखंड में एक्टिव केस इस प्रकार हैं। रांची चौदह सौ पच्चीस, पूर्वी सिंहभूम आठ सौ नौ, हजारीबाग दो सौ इक्यावन, बोकारो एक सौ पच्चीस, धनबाद एक सौ सतहत्तर, रामगढ़ एक सौ चौहत्तर, पश्चिमी सिंहभूम एक सौ दो, कोडरमा एक सौ उनहत्तर, पलामू एक सौ सत्ताईस, देवघर एक सौ ग्यारह, गुमला एक सौ अंठानवे, गिरिडीह एक सौ तीस, खूंटी एक सौ इकसठ, लातेहार एक सौ अड़तीस, सरायकेला एक सौ तिरपन, सिमडेगा दो सौ बहत्तर, गढ़वा एक सौ इकसठ, लोहरदगा अठहत्तर, चतरा एक सौ अड़तीस, गोड्डा चौदह, जामताड़ा सत्ताईस, साहेबगंज अठासी, दुमका छियासठ, पाकुड़ में पाँच मरीज एक्टिव हैं। बाल सुधार गृह में बाल कैदियों का नशा करते वीडियो वायरल। रांची के सदर थाना क्षेत्र के डूमरदाग स्थित बाल सुधार गृह में रह रहे नाबालिगों द्वारा नशे का सेवन करने का मामला प्रकाश में आया है। इसे लेकर एक वीडियो भी वायरल हुआ है। वीडियो वायरल होने के बाद सिटी एसपी, एसडीएम सहित अन्य अधिकारी मंगलवार को बाल सुधार गृह में पहुंचे और जांच की। सूत्रों ने बताया कि इस दौरान शराब, गांजा, सिगरेट सहित अन्य नशे के सामान बरामद किया गया। झारखंड में कोरोना की रिकवरी दर छियानवे पॉइंट छियानवे प्रतिशत। झारखंड की कोरोना रिकवरी दर छियानवे पॉइंट छियानवे प्रतिशत है तथा मृत्यु दर एक पॉइंट चार आठ प्रतिशत है। बता दें राज्य में कुल सक्रिय मामले तिरपन सौ बारह हैं। स्वास्थ्य विभाग के नोडल पदाधिकारी सिद्धार्थ त्रिपाठी ने मंगलवार को प्रेस वार्ता में यह जानकारी दी। उन्होंने बताया कि राज्य में पॉजिटिविटी दर जीरो पॉइंट सात नौ प्रतिशत पाई गई। मुख्यमंत्री ने किया पुस्तक का लोकार्पण। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा कि कोरोना की तीसरी लहर की आशंका जताई जा रही है। इस लहर में कौन सबसे ज़्यादा प्रभावी होंगे यह कहना अभी मुश्किल है, लेकिन बच्चों के संक्रमित होने की ज़्यादा आशंका जताई जा रही है। ऐसे में कोरोना के तीसरे लहर से निपटने और अस्पतालों में बच्चों के बेहतर इलाज की व्यवस्था को लेकर सरकार ने तैयारियां शुरू कर दी है। मंगलवार को manual for preparation, prevention and planning for COVID nineteen third wave in Jharkhand the way forward पुस्तक का लोकार्पण करने के क्रम में मुख्यमंत्री ने यह बातें कही। उन्होंने कहा कि स्वास्थ्य विभाग द्वारा तैयार किए गए इस पुस्तक में तीसरे लहर से निपटने की पूरी रूपरेखा का जिक्र है। इस पुस्तक को देश भर के चिकित्सकों, विशेषज्ञों और अन्य जानकारों से विचार विमर्श कर तैयार किया गया है।
अवैध खनन के खिलाफ सख्त कार्रवाई, रांची उपायुक्त। रांची के उपायुक्त छवि रंजन ने मंगलवार को जिला स्तरीय खनन टास्क फोर्स की बैठक आयोजित की। उन्होंने अधिकारियों को जिला में अवैध खनन मामले में सख्त कार्रवाई करने के निर्देश दिए। साथ ही जिले में ईंट भट्ठा, क्रेशर, बालू उठाव, पत्थर खदान एवं लीज खनन क्षेत्र की जांच करने का निर्देश पदाधिकारियों को दिया। उपायुक्त ने सभी अधिकारियों को अवैध खनन सहित ईंट भट्टों के आसपास प्रदूषण इत्यादि की जांच के भी सख्त निर्देश दिए। सरकार की नाकामियों का दस्तावेज है जेपीएससी मेरिट लिस्ट रद्द होना, रघुवर दास। पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास ने झारखंड हाईकोर्ट की ओर से छठी जेपीएससी परीक्षा के अंतिम परिणाम के बाद बने लिस्ट को अवैध बताते हुए रद्द करने के निर्णय को झामुमो कांग्रेस सरकार की नाकामी का दस्तावेज और सरकार के नियुक्ति वर्ष 2021 की घोषणा की फजीहत बताया है। पूर्व मुख्यमंत्री ने हाई कोर्ट के फैसले का स्वागत करते हुए मंगलवार को कहा कि खतियान के आधार पर नियोजन नीति बनाने का झूठा वादा कर चुन कर आई झामुमो कांग्रेस सरकार ने उनकी सरकार द्वारा आदिवासियों मूलवासियों के लिए बनाई गई हितकारी नियोजन नीति को नहीं बचा सकी और नई नियोजन नीति बनाने के लिए कुछ नहीं किया। सरजू राय की पार्टी को मिली मान्यता। झारखंड के विधायक सरजू राय द्वारा गठित पार्टी भारतीय जनतंत्र मोर्चा को मान्यता मिल गई है। निर्वाचन आयोग ने सरजू राय की पार्टी को राजनीतिक दल के तौर पर पंजीकृत किया है। मोर्चा के अध्यक्ष धर्मेंद्र तिवारी ने इसकी जानकारी दी। अब संगठन का विस्तार होगा। कदावर नेता सरजू राय अब भारतीय जनतंत्र मोर्चा के बैनर तले अपने राजनीतिक गतिविधियों का संचालन करेंगे। पाँच वर्ष तक के बच्चों को दी जाएगी विटामिन ए। कोरोना से बचाव के साथ साथ पोषण मिटाने के लिए समाज कल्याण विभाग द्वारा झारखंड मातृ शिशु स्वास्थ्य एवं पोषण माह आरंभ कर दिया गया है। बता दें, यह एक जून से तीस जून तक पूरे झारखंड में आरंभ है। इस अभियान में नौ माह से पाँच वर्ष तक के बच्चों को रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने, बीमारी एवं संक्रमण से बचाव के लिए विटामिन ए की खुराक दी जाएगी। इस संबंध में समाज कल्याण विभाग के निदेशक ने पत्र जारी कर इस कार्यक्रम को शत प्रतिशत सफल बनाने का निर्देश दिया है। कम संसाधनों में भी अधिक सीखते हैं झारखंड के बच्चे। झारखंड के बच्चे कम संसाधनों में भी काफ़ी बेहतर सीखते हैं। बता दें, केंद्र सरकार द्वारा जारी परफॉर्मेंस ग्रेडिंग इंडेक्स 2019-20 के आंकड़े इसकी पुष्टि करते हैं। इसमें लर्निंग आउटकम में झारखंड को राजस्थान, चंडीगढ़, कर्नाटक के बाद झारखंड को चौथा स्थान मिला है। बता दें, परफॉर्मेंस ग्रेडिंग इंडेक्स की रिपोर्ट के अनुसार लर्निंग आउटकम के लिए निर्धारित कुल 180 अंक में झारखंड को एक सौ छप्पन अंक प्राप्त हुए। वहीं पहले स्थान पर रहे राजस्थान को एक सौ अड़सठ अंक तथा संयुक्त रूप से दूसरे स्थान पर रहे कर्नाटक और चंडीगढ़ को 160 अंक प्राप्त हुए। धन्यवाद।